दोस्तों, हरियाणा और महाराष्ट्र का विधानसभा का चुनाव, दरअसल ये लड़ाई bjp और congress की है ही नहीं। ये लड़ाई उद्धव ठाकरे, राहुल गांधी, शरद पवार वर्सेस मोदी और शाह की है ही नहीं। ये लड़ाई दरअसल हरियाणा और महाराष्ट्र का जो चुनाव है, ये दरअसल लड़ाई bjp आला कमान, गुजरात लॉबी यानी मोदी शाह वर्सेस आरएसएस की है। जी हां, महाराष्ट्र का चुनाव जो है वो नरेंद्र मोदी और शाह देख रहे हैं और हरियाणा का चुनाव जो है उसमें से मोदी शाह को पल्ला झाड़ना पड़ गया। मोदी शाह ने उससे पल्ला झाड़ लिया या उन्हें इस चुनाव से हटवाया गया। और हरियाणा का चुनाव, क्योंकि परिस्थिति इतनी बुरी है, इतनी खराब है कि हरियाणा का चुनाव जो है वो संघ लड़वा रहा है। वो संघ और आरएसएस जो है वो इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को प्रोजेक्ट कर रहा है और मोदी और शाह दूर दूर तक हरियाणा चुनाव में नजर नहीं आएंगे। यही डील, यही डील गुजरात लॉबी और आरएसएस के बीच हुई और जो जिस चुनाव में जीतेगा या जो जिस चुनाव में हारेगा उसके बाद डिसाइड होगा कि प्रधानमंत्री की कुर्सी पर किसे बिठाया जाएगा। क्या मोदी जी बैठे रहेंगे और मोदी के बाद अमित शाह उस कुर्सी पर कब्जा जमाएंगे, या आरएसएस संघ नागपुर से किसी को इस कुर्सी पर बिठाएगा। दरअसल जैसे मैंने आपको शुरू में कहा कि यह लड़ाई आरएसएस और bjp की है, क्योंकि हरियाणा चुनाव को भारतीय जनता पार्टी के लिए आरएसएस और bjp नहीं, bjp आला कमान की है। हरियाणा चुनाव को आरएसएस लीड कर रही है और महाराष्ट्र चुनाव को खुद अमित शाह और मोदी जी लीड कर रहे हैं। इसीलिए हरियाणा चुनाव से मोदी और शाह ने दूरियां बनाई हुई है। बताएंगे पूरा माजरा क्या है, क्या लड़ाई है, किस तरह की अटकलें, किस तरह की खबरें आ रही है। खबर यह भी है कि अमित शाह को अजित पवार ने साफ कर दिया है कि मुझे मुख्यमंत्री की कुर्सी चाहिए, और जिस पर आरएसएस पूरी तरीके से मुखालिफत करती हुई नजर आ रही है कि हम तो चाहते थे कि आप अजित पवार से, अजित पवार के साथ मिलकर के चुनाव ही ना लड़े, अब आप उनके साथ मुख्यमंत्री पद के लिए समझौता करने पर बैठे हैं। दरअसल मामला आरएसएस, संघ और गुजरात लॉबी के बीच गर्माता जा रहा है। बताएंगे पूरा माजरा डिटेल में है क्या, क्या कुछ चल रहे हैं bjp के अंदर और आरएसएस के भीतर, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका देशनीति पर, मैं हूं आपके साथ अदिति।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों, नरेंद्र मोदी और अमित शाह, इनके साथ आरएसएस का मामला या संघ का मामला फंसता हुआ नजर आ रहा है। आपने एक चीज तो नोटिस की होगी कि नरेंद्र मोदी और शाह महाराष्ट्र का खूब दौरा कर रहे हैं, मुंबई का दौरा कर रहे हैं। अभी तक चुनावों के तारीखों का ऐलान भी महाराष्ट्र को लेकर के नहीं हुआ, लेकिन नरेंद्र मोदी और अमित शाह लगातार महाराष्ट्र आ रहे जा रहे हैं, लेकिन हरियाणा में मोदी शाह नजर नहीं आ रहे। और क्यों आएंगे? क्योंकि जिस तरह से पहलवानों के साथ, जिस तरह से किसानों के साथ बर्बरता, बर्बरता को अंजाम दिया गया है मोदी सरकार द्वारा, उसके बाद वहां की जनता, हरियाणा की जनता ना आक्रोशित है कि अगर गलती से भी मोदी शाह की गाड़ी या उनके जनसभाओं को संबोधित करने के लिए मोदी और शाह हरियाणा में कदम भी रखते हैं तो पता नहीं बवाल मच जाएगा, पता नहीं क्या होगा। ये खुला ऐलान जो है किसान और पहलवानों की ओर से कर दिया गया है, वहां की जनता ने कर दिया है। अब इसके बाद मोदी और शाह ने पल्ला झाड़ लिया हरियाणा चुनाव से और आरएसएस के गले पड़ गए। आरएसएस के पैर पकड़ के कहा कि जनाब आप देख लीजिए हरियाणा चुनाव को आपको कैसे चलाना है, bjp आपके हवाले, आप देखिए क्या करना है। अगर हरियाणा चुनाव हम जीत जाते हैं, bjp जीत जाती है, तो जो आरएसएस संघ जो कुछ भी कहेगा गुजरात लॉबी को वो मानना पड़ेगा। तो वहीं हरियाणा को तो आरएसएस लीड कर रही है, और अगर महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में bjp आला कमान कहीं ना कहीं आरएसएस के साथ समझौते में आने की कोशिश तो कर रहे थे, लेकिन आरएसएस महाराष्ट्र में bjp का खुला समर्थन नहीं करने वाली है, क्योंकि आरएसएस ने सिर्फ एक ही शर्त bjp के आगे रखा था कि आपको संगठन को मजबूत करना होगा। बाहर से जो लोग bjp में आए, अगर आप उनके साथ मिलकर के सत्ता में काबिज होना चाहेंगे, फिर एक बार चुनाव लड़ना चाहेंगे, तो फिर ये इसके लिए हम हामी नहीं भर सकते। और सबसे पहले आपको भ्रष्टाचारी अजित पवार को अपनी पार्टी से अलग करना होगा, bjp से अलग करना होगा। अब ऐसे में अजित पवार के पास 40 से अधिक विधायक हैं, 40 से अधिक एमएलए अजित पवार के पास है। एकनाथ शिंदे के पास भी उतने एमएलए नहीं है जितने अजित पवार के पास है। ऐसे में मोदी और शाह समझौता ही करेंगे। अजित पवार को अलग थलग तो आरएसएस की बात मानकर वो कर नहीं सकते। ऐसे में आरएसएस यानी संघ और गुजरात लॉबी के बीच ये डील पक्की हुई, जो जौन सा क्षेत्र हारेगा या जो जौन सा क्षेत्र जीतेगा वो तय करेगा कि दिल्ली कौन चलाएगा।
ऐसे में महाराष्ट्र में खबर यह है कि अमित शाह अजित पवार को मनाने के लिए लगातार लगातार महाराष्ट्र का दौरा कर रहे हैं, क्योंकि माना यह जा रहा है कि अजित पवार ने कह दिया है कि हमें CM की कुर्सी चाहिए। अगर हमें CM की कुर्सी मिल जाए, क्योंकि एकनाथ शिंदे के पास उतने विधायक नहीं है, फिर भी आपने उनको CM बनाया। अगर हम फिर एक बार 40-42 विधायक लेकर के आते हैं तो हमें CM की कुर्सी आपको देना होगा, तभी हम आपको समर्थन करेंगे या साथ में मिलकर के सरकार बनाएंगे। लेकिन ना अमित शाह इस बात को मानने को राजी हैं। आपको पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि अमित शाह ने भी साफ कर दिया कि 100 से ज्यादा 103 विधायक तो bjp के साथ है, फडणवीस के साथ है। ऐसे में अगर वो पुराने नेताओं को, पुराने विधायकों को नाराज करते हैं, अगर bjp की ओर से CM कैंडिडेट नहीं चुना जाता है तो कहीं ना कहीं मामला bjp के अंदर भी गड़बड़ा जाएगा। इसीलिए अमित शाह अजित पवार को समझाने की कोशिश में लगे हुए हैं। और इन समझौते से एक बात साफ हो गया है कि जो खबरें आ रही है कि CM कौन बनेगा ये तो बहुत दूर की बात है, सीट बंटवारे को लेकर के भी एकनाथ शिंदे की शिवसेना, अजित पवार की एनसीपी और भारतीय जनता पार्टी के बीच समझौता करने पर अमित शाह नाकामयाब साबित हो रहे हैं, लगातार नाकामयाब साबित, साबित हो रहे हैं। इसीलिए अगर maharashtra bjp हार जाती है तो दिल्ली की कुर्सी, पीएम की कुर्सी भी मोदी जी को गंवानी पड़ सकती है। और इसीलिए मैंने आपसे कहा ना, यहां पर आरएसएस किसी तरह की मदद bjp को नहीं करने वाली है। mohanbhagwat या आरएसएस के पदाधिकारी गण जो है वो हरियाणा चुनाव को लीड कर रहे हैं। हरियाणा चुनाव में हरियाणा में bjp को जिताने की पूरी कोशिश वो कर रहे हैं, क्योंकि किसान नेता, किसान पहलवान ये मोदी जी से, अमित शाह से दुश्मनी मोड़ ली है। ऐसे में आरएसएस पूरी तरीके से हरियाणा चुनाव को अपने पाले में, bjp के कर, पाले में करने की कोशिश करती हुई आरएसएस नजर आ रही है। वहीं महाराष्ट्र में आरएसएस ने पूरी तरह से हाथ खींच लिया कि जो करना है आप कीजिए, लेकिन अगर आप महाराष्ट्र हारते हैं तो दिल्ली नागपुर से चलाया जाएगा, गुजरात से दिल्ली नहीं चलेगा, गुजरात लॉबी दिल्ली नहीं चलाएगी। आरएसएस, संघ और नागपुर अब दिल्ली चलाएगा। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि हरियाणा का चुनाव, और ऐसे में महाराष्ट्र में तो बात बन नहीं पा रही है। अमित शाह तीनों पार्टी को साथ लेकर के चलने में नाकामयाब साबित हो रहे हैं। ऐसे में जैसे मैंने आपसे कहा कि हरियाणा चुनाव और महाराष्ट्र का चुनाव दरअसल पक्ष और विपक्ष की लड़ाई नहीं है, दरअसल ये संघ, आरएसएस और गुजरात लॉबी के बीच की लड़ाई है। ऐसे में जीतेगा कौन ये तो वक्त आने पर ही पता चलेगा, लेकिन जो भी हारेगा, चाहे आरएसएस हारे चाहे bjp हारे, bjp आला कमान हारे, फायदा पूरी तरीके से congress को और महाविकास अघाड़ी यानी इंडिया अलायंस को, एक शब्द में कहा जाए तो इंडिया को होने वाला है। फिलहाल इस पूरे विषय पर आपकी राय क्या है? क्या आपको भी लगता है कि महाराष्ट्र चुनाव और हरियाणा चुनाव जो है, एक गुजरात लॉबी के हवाले कर दिया गया, एक आरएसएस के हवाले कर दिया गया, अब जो जीतेगा वो सिकंदर, जो हारेगा उसका पता नहीं क्या हाल होगा। और अगर आरएसएस जीत गया और महाराष्ट्र में bjp हार गई तो मोदी जी को आप लिख के रख लीजिए, मोदी जी बस कुछ ही दिन के मेहमान हैं। पांच अक्टूबर को हरियाणा में चुनाव है, उसके बाद जिस दिन नतीजे आएंगे, और महाराष्ट्र में भी अक्टूबर नवंबर में चुनाव है, उसके बाद दिसंबर तक तय हो जाएगा कि मोदी जी अगले कितने समय के लिए, आने वाले समय में कितने दिन तक के लिए मोदी जी पीएम की कुर्सी पर काबिज होंगे और उसके बाद पीएम कौन बनेंगे। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, जल्द होगी आपसे मुलाकात। फिलहाल इस एनालिसिस पर आपकी राय क्या है? इस दो राज्य के चुनाव को आप किस अंदाज में देख रहे हैं? कमेंट कर अपनी राय हमारे साथ शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी ऐसी तमाम खबरों को हम पड़ताल के साथ आप तक पहुंचा सके, इसके लिए देशनीति को सपोर्ट जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।